नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel S four G Study4Goals में मैं सुभाष वर्मा आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते ही होंगे कि हाई कोर्ट की डबल बेंच ने सिंगल बेंच के फैसले को बरकरार रखते हुए रीना कुमारी की याचिका को खारिज कर दिया है और इसी सिलसिले में 12 सितंबर को होने वाली सेवन्थ जेपीएससी प्रारंभिक परीक्षा जो थी 19 सितंबर को तय की गई है। साथ ही साथ दोस्तों, तो इसी के मद्देनज़र रखते हुए, इन सब चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए मैंने झारखंड करेंट अफेयर के मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन की नई सीरीज शुरू की है, जिसमें JPSC PT 2021 को ध्यान में रखते हुए 20 महत्वपूर्ण प्रश्नों को प्रत्येक वीडियो में सम्मिलित किए जाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं आज का हमारा पहला प्रश्न। तो दोस्तों, आज का हमारा पहला प्रश्न है कि ओलंपिक खेलों में गोल्ड मेडल जीतने वाले खिलाड़ियों को झारखंड सरकार जो है कितनी धनराशि देगी। <clears throat> ऑप्शन है दोस्तों 5 करोड़, 2 करोड़, 1 करोड़ या 75 लाख। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर बी 2 करोड़। दोस्तों राज्य सरकार, झारखंड सरकार ने 2 करोड़ धनराशि देने की घोषणा की थी ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीतने वालों को। अब दोस्तों आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके यह बताना है कि हाल ही में ओलंपिक जो कि टोक्यो में हुई थी 2021 का, जो कि 2020 का ही ओलंपिक था बट 2021 में हुआ तो 2021 नाम दे दिया गया। उस ओलंपिक में दोस्तों झारखंड के साथ साथ पूरे देश का नाम जिन बहनों ने रोशन किया, झारखंड की बहनों ने रोशन किया, उनका नाम आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए। साथ ही साथ आपको सब, आप सभी को मालूम होगा दोस्तों कि राज्य सरकार ने उन्हें 50-50 लाख रुपया, स्कूटी, लैपटॉप और 4000 स्क्वायर फीट में घर देने का भी घोषणा किया है और काफ़ी चीज़ें जो है दे चुकी है। तो बस आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके उनके नाम बताना है। चलिए बढ़ते हैं आज के हमारे दूसरे प्रश्न की ओर। आज का हमारा दूसरा प्रश्न है दोस्तों कि झारखंड के खिलाड़ी जो ओलंपिक के लिए चुने जाएंगे उन्हें कितनी प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। इसके ऑप्शन है दोस्तों 20 लाख, 15 लाख, 10 लाख या 5 लाख। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर डी 5 लाख। जो ओलंपिक में चुने जाएंगे उन्हें 5 लाख रुपया जो है झारखंड सरकार के द्वारा प्रोत्साहन राशि दी जाएगी, तो इसको ध्यान में रखना है। चलिए बढ़ते हैं आज के हमारे तीसरे प्रश्न की ओर। आज का हमारा तीसरा प्रश्न है दोस्तों कि हाल ही में पेरिस में आयोजित तीरंदाजी विश्व कप, तीरंदाजी विश्व कप में गोल्ड जीतने वाली दीपिका कुमारी को कितनी धनराशि देने की घोषणा की गई है। तो इसका ऑप्शन है दोस्तों 1 करोड़, 50 लाख, 20 लाख या 10 लाख। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी 50 लाख। 50 लाख रुपया जो है दीपिका कुमारी को दी जाएगी। चलिए बढ़ते हैं आज के हमारे चौथे प्रश्न की ओर। दोस्तों आज का हमारा चौथा प्रश्न है कि खान एवं भूतत्व विभाग की ओर से झारखंड के किन शहरों में लिथियम की खोज की जाएगी। ऑप्शन है कोडरमा में, गिरिडीह में, उपरोक्त दोनों में या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा option number A and B, Koderma and Giridih दोनों में, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। चलिए बढ़ते हैं आज के हमारे पांचवें प्रश्न की ओर। आज का हमारा पांचवा प्रश्न है दोस्तों कि हाल ही में राकेश अस्थाना को दिल्ली का नया पुलिस आयुक्त बनाया गया है, वह मूल रूप से किस राज्य के निवासी हैं? ऑप्शन है झारखंड, बिहार, राजस्थान और गुजरात। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए झारखंड। आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बतानी है कि जो राकेश अस्थाना है झारखंड में किस जिले से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट छठा प्रश्न है दोस्तों कि हाल ही में झारखंड के किस किसान से उनके बेहतर कार्य हेतु माननीय प्रधानमंत्री ने बात की है? ऑप्शन है अशोक कुमार मेहता से, फुलेश्वर महतो से, उपरोक्त दोनों से या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि फुलेश्वर महतो और अशोक कुमार मेहता दोनों से प्रधानमंत्री जी ने उनके बेहतर कार्य के लिए उनसे बात की है, जो कि झारखंड के रहने वाले हैं। बढ़ते हैं सातवें प्रश्न की ओर। आज का हमारा सातवां प्रश्न है दोस्तों कि झारखंड की कोनिका लायक किस खेल से जुड़ी हुई है? इसके ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए है बॉक्सिंग, ऑप्शन नंबर बी है शूटिंग, ऑप्शन नंबर सी है तीरंदाजी और ऑप्शन नंबर डी है मुक्केबाजी। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा option number B shooting. Konika Layak जो है शूटिंग खेल से संबंधित है। चलिए बढ़ते हैं आज के हमारे आठवें प्रश्न की ओर। आज का हमारा आठवां प्रश्न है दोस्तों कि गंगा क्वेस्ट 2021 प्रतियोगिता में झारखंड के किस युवा ने प्रथम स्थान प्राप्त किया है? ऑप्शन है दोस्तों विपिन कुमार ने, ऋषि दिव्यकीर्ति ने, निशान टुडू ने या प्रवीण कुमार ने। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर बी ऋषि दिव्य कीर्ति ने, इसको भी याद रखना है। नेक्स्ट हमारा नौवां प्रश्न है दोस्तों कि झारखंड के किस युवती को ग्लोबल वुमेन इंस्पिरेशनल अवार्ड के लिए चुना गया है? ऑप्शन है रितिका श्रीवास्तव को, निधि निश्चल को, नंदिता दास को या निक्की प्रधान को। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा option number A Ritika Srivastava को जो है ग्लोबल वुमेन इंस्पिरेशनल अवार्ड के लिए चुना गया है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हुए देखते हैं आज का हमारा दसवां प्रश्न। आज का हमारा दसवां प्रश्न है दोस्तों कि झारखंड के किस जिले में तीन दिवसीय राजकीय इटखोरी महोत्सव की शुरुआत की गई है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी चतरा जिले में। अब दोस्तों इटखोरी जो है एक प्रखंड है चतरा जिले की। अब दोस्तों इटखोरी में, इटखोरी प्रखंड में माँ भद्रकाली मंदिर है, जो कि एग्जामिनेशन में अक्सर पूछा जाता है कि इटखोरी महोत्सव के बारे में तो चीज़ें पूछी जाती हैं, साथ ही साथ पूछा जाता है दोस्तों कि माँ भद्रकाली मंदिर चतरा के किस प्रखंड में स्थित है या फिर झारखंड के किस जिले में स्थित है। तो इसका जो सही उत्तर होगा चतरा होगा, इटखोरी होगा, इसको आपको ध्यान में रखना है। तो इंपॉर्टेंट यह था। और यहाँ का जो साथ ही साथ दोस्तों आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है कि यह जो तीन दिवसीय राजकीय इटखोरी महोत्सव है यह हर साल किस महीने में की जाती है, इसको भी आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बतानी है। चलिए बढ़ते हैं आज के हमारे ग्यारहवें प्रश्न की ओर। आज का हमारा ग्यारहवां प्रश्न है दोस्तों कि हाल ही में मुख्यमंत्री ने निम्न में से किसकी खेती को जो है कृषि का दर्जा देने की घोषणा की है? ऑप्शन है बांस की खेती को, गोंद की, लाह को या उपरोक्त तीनों। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन जो है ऑप्शन नंबर सी है, लाह की खेती को जो है कृषि का दर्जा देने की घोषणा मुख्यमंत्री ने कर दी है। अब चलिए बढ़ते हैं आज के हमारे बारहवें प्रश्न की ओर। आज का हमारा बारहवां प्रश्न है दोस्तों कि love is where the heart is नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है। तो दोस्तों इसके ऑप्शंस हैं, option number A doctor Janardan Prasad, option number B है doctor Umesh Tiwari, option number C है डॉक्टर अनिल मिश्रा और ऑप्शन नंबर डी है डॉक्टर अशोक महतो। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है option number A doctor Janardan Prasad के द्वारा love is where the heart is नामक इंग्लिश की जो पुस्तक है लिखी गई है, तो इसको ध्यान में रखना है। अब दोस्तों आपने नोटिस किया होगा कि अभी मैंने आपको 12 प्रश्न बताए झारखंड करेंट अफेयर से जुड़े। आपने नोटिस किया होगा कि मैंने किसी भी प्रश्न का जो है आ, मतलब ज़्यादा एक्सप्लेनेशन नहीं दिया, शॉर्ट में कुछ चीज़ें बताई तो बताई, पर इसका जो एक विस्तृत एक्सप्लेनेशन Study4Goals के द्वारा दी जाती है वैसा मैंने नहीं किया। दोस्तों इसके पीछे रीज़न यह है कि इन सब चीज़ों को ऐड करके हमने एक पुस्तक बना दी है। अब दोस्तों आपको बताया जा रहा है कि जो हमारी पुस्तक है S4G Study4Goals जो अर्धवार्षिकी 2021 बनाई गई है, अब दोस्तों इसमें पूरी 1 जनवरी से लेकर 17 अगस्त 2021 तक के जो है day by day one liner current affair सम्मिलित कर दिए गए, जिसमें इन सारी चीज़ों को जो है एकदम विस्तृत रूप से एक्सप्लेन किया गया है। साथ ही साथ दोस्तों उसमें 2020 के भी जो करंट अफेयर डाले गए हैं, यानी कि जनवरी 2020 से लेकर दिसंबर 2020 तक के भी प्रत्येक महीने की जो है 25 प्लस महत्वपूर्ण प्रश्नों को ऐड किया गया है, महीने के तौर पर जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल ऐसे करके, तो उसमें ये चीज़ें भी सम्मिलित हैं। उसके बाद जनवरी से लेकर अगस्त तक 2021 की भी चीज़ें हैं डे बाय डे, यानी कि किस डेट को क्या हुआ है वो चीज़ एकदम वहाँ पे एक्सप्लेन की गई है। साथ ही साथ दोस्तों कुछ चीज़ें जो हैं जो स्टैटिक है या फिर करंट अपडेट्स हैं, इन चीज़ों को इस प्रकार से प्रेजेंट किया गया है, इनका प्रेजेंटेशन ऐसा है कि आपको पढ़ने में ढूंढने में सुगमता होगी, पढ़ने में आपको याद जल्दी हो जाएगा पढ़ेंगे तो, तो उस पर इस सब चीज़ें को जो है ध्यान में रख के बनाया गया है। अब दोस्तों इस पुस्तक की अधिकांश चीज़ें जो है रंजीत सर और विकास मंडल के द्वारा, विकास मंडल सर के द्वारा तैयार की गई, तो आपको इस बात को ध्यान में रखना है। साथ ही साथ बाकी की चीज़ें मैं, मेरी टीम स्पर्धा प्रकाशन और स्पर्धा प्रकाशन की टीम, साथ ही साथ हमारे साथ जुड़े हुए अन्य सब इंस्पेक्टर, नए नए जॉब में आए लोग, बीएड किए हुए टीचर्स और एमबीबीएस कर रहे कुछ अलग-अलग मतलब क्षेत्र के जो है अनुभवी लोगों का मदद लेके इस पुस्तक को बनाया गया है। अब दोस्तों इस पुस्तक में तो आपको मैंने पहले ही बता दिया कि पूरा 2021 का अर्धवार्षिकी है, day by day one liner है, 2020 भी है, स्टैटिक्स भी कुछ ऐड किए गए हैं, नए अपडेट्स, नए नियुक्तियां वगैरह, बजट वगैरह, आर्थिक सर्वेक्षण वगैरह सब कुछ इसमें ऐड किया गया है। और दोस्तों ये हमारा आशा है कि यह जो पुस्तक होने वाली है झारखंड की सबसे भरोसेमंद पुस्तक होने वाली है, तो इस पुस्तक को परचेज करके आप उन सब चीज़ों का लाभ उठाएं। अब साथ ही साथ दोस्तों इस वीडियो में मैं जितने प्रश्न बता रहा हूँ ये सारे प्रश्न भी उस पुस्तक में ऐड किए गए हैं, क्योंकि जब आप पुस्तक खोलोगे तो आपको 2021 के मंथली जो है day by day one liner मिलेंगे, उसके बाद 2020 के मिलेंगे, उसके बाद दोस्तों बीच बीच में तो आपको स्टैटिक मिलता रहेगा। उसके बाद दोस्तों अंत में जो है आपको 10 प्रैक्टिस सेट भी मिलेंगे इस पुस्तक में।
तो उसको भी ध्यान रखना है, जहाँ पे सब सारे चीज़ें जो हैं एकदम एक्सप्लेन कर दी गई हैं। तो अब मैं यही कहना चाहूँगा कि यह जो मैं वीडियो बता रहा हूँ, इस वीडियो में जो मैं प्रश्न बता रहा हूँ, अगर आप इस चीज़ का जो है ऑफलाइन तैयारी करना चाहते हैं तो आप जाके हमारी पुस्तक खरीदें। दोस्तों इस पुस्तक का मूल्य जो है काफ़ी कम है, मात्र साठ सत्तर रुपये में आपको बुक दुकान में मिल जाएगा। और ऑफलाइन आप इस बुक को पढ़ के एक सर्वोच्च तैयारी और JPSC PT और आने वाले आगामी जेएसएससी की तैयारी आप सर्वोच्च तौर पे, उच्च तौर पे एकदम निपुणता से कर सकते हैं। तो इसको ध्यान में रख के इस पुस्तक को खरीदें। चलिए बढ़ते हैं आज के हमारे तेरहवें प्रश्न की ओर। आज का हमारा तेरहवां प्रश्न है दोस्तों कि चिल्ली में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय हॉकी मैच में हैट्रिक गोल करने वाली झारखंड की खिलाड़ी का नाम क्या है? ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर ए है Rita Toppo, option number B है Sushma Kumari, option number C है ब्यूटी डुंगडुंग और ऑप्शन नंबर डी है संगीता कुमारी। तो दोस्तों इसका सही option option number C Beauty Dungdung. अब चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट चौदहवां प्रश्न की ओर। दोस्तों आज का हमारा चौदहवां प्रश्न है कि झारखंड में दिसोम गुरु एवं गुरु जी के नाम से किन्हें जाना जाता है? यह इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। ऑप्शन है कड़िया मुंडा, शिबू सोरेन, सरयू राय, रामदयाल मुंडा। तो दोस्तों आप सभी जानते हैं इसका सही option option number B Shibu Soren जो है, शिबू सोरेन जो कि वर्तमान झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के पिताजी हैं, जो कि मुख्यमंत्री रह चुके हैं झारखंड के, उन्हें ही दिसोम गुरु और गुरु जी के नाम से जाना जाता है। चलिए बढ़ते हैं आज के हमारे पंद्रहवें प्रश्न की ओर। आज का हमारा पंद्रहवां प्रश्न है दोस्तों कि झारखंड के जादूगोड़ा के प्रतिष्ठित ट्राइबल फोटोग्राफर आशीष बिरुली का फोटो किस कैलेंडर में शामिल किया गया है? इसके ऑप्शन है दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए स्वाइकल international, Asia international, world photography या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए स्वाइकल इंटरनेशनल। स्पेलिंग देख लीजिएगा, स्वाइकल इंटरनेशनल करके कोई मैगजीन होगा उसमें ऐड किया गया, तो इसको भी ध्यान में रखना है, प्रश्न पूछा जा सकता है। अब नेक्स्ट बढ़ते हैं आज के हमारे सोलहवें प्रश्न की ओर। आज का हमारा सोलहवां प्रश्न है दोस्तों कि नीति आयोग की ताज़ा रैंकिंग के अनुसार हेल्थ और न्यूट्रिशन के क्षेत्र में झारखंड किस जिले को, मतलब झारखंड के किस जिले को जो है पहला स्थान प्राप्त हुआ है? अब दोस्तों इसके ऑप्शन है रांची, हजारीबाग, लोहरदगा या रामगढ़। तो दोस्तों ऑब्वियसली इस प्रश्न का जो सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी है रामगढ़, इसको भी ध्यान में रख के चलना है। नेक्स्ट हमारा सत्रहवां प्रश्न है कि कुपोषण से लड़ने के लिए, कुपोषण से लड़ने के लिए राज्य सरकार के द्वारा अब कौन सी चावल बांटी जाएगी? ऑप्शन है सफ़ेद चावल, आयरन युक्त फोर्टिलाइट, फोर्टिफाइड चावल या ऑप्शन नंबर सी बासमती चावल, ऑप्शन नंबर डी एंटीऑक्सीडेंट युक्त रेड ब्राउन चावल। तो दोस्तों इसका correct answer option number B iron युक्त फोर्टिफाइड चावल, इसको ध्यान में रखें, इस चावल का नाम दिमाग में रखें। नेक्स्ट हमारा अठारहवां प्रश्न है दोस्तों कि झारखंड के किस युवा के द्वारा महिलाओं के लिए मेंस्ट्रुअल कप केयर या कप मैन को डिजाइन किया गया है? अब दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी है, प्रमोद प्रिय रंजन के द्वारा menstrual cup care cup man तैयार किया गया है, जो कि महिलाओं के लिए काफ़ी कारगर है। अब बढ़ते हैं आज के हमारे उन्नीसवें प्रश्न की ओर। आज का हमारा उन्नीसवां प्रश्न है दोस्तों कि हाल ही में सजल चक्रवर्ती का निधन हो गया, वे कितने बार झारखंड के मुख्य सचिव बने थे? अब दोस्तों इसके सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी, तीन बार जो है सजल चक्रवर्ती जो है झारखंड के मुख्य सचिव बने थे। तो इसको ध्यान में रखना है क्योंकि हाल ही में इनका निधन हो गया है। अब वीडियो के अंत में बढ़ते हैं आज के हमारे क्वेश्चन ऑफ द डे की ओर, Study4Goals के ट्रेंड के अकॉर्डिंग। तो दोस्तों आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे होगा कि हाल ही में किन्हें झारखंड कर्मचारी चयन आयोग का जेएसएससी का अध्यक्ष बनाया गया है। आपको इस प्रश्न का उत्तर दोस्तों कमेंट सेक्शन में कमेंट करके देनी है। आपके पास ऑप्शन है दोस्तों अमिताभ चौधरी, सुधीर त्रिपाठी, सुखदेव सिंह या राजीव अरुण इक्का। इन चार ऑप्शंस में एक सही विकल्प सेलेक्ट करके आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करनी है और बतानी है आप सभी लोगों को कि किन्हें झारखंड का जो है झारखंड कर्मचारी चयन आयोग यानी कि जेएसएससी का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है हाल ही में। अब दोस्तों अंततः आप सभी लोगों को वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए, वीडियो में यहाँ तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक कर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें और अगर आप हमारे channel S4G Study4Goals पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही साथ दोस्तों इस वीडियो का पीडीएफ अगर आप प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे मोबाइल ऐप, टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को विजिट कर इस वीडियो का पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं इंस्टाग्राम पे तो यह रहा हमारा इंस्टाग्राम का यूजर नेम और यह रहा हमारा यूट्यूब चैनल जिसे अभी आपको अभी तुरंत से सब्सक्राइब करके शेयर कर देना है। चलिए ठीक है, अंततः जय हिंद, जय झारखंड। पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए।